Hello Friends, I am Champion Mahipal आज हम C Language में use होने वाले 4 loops और उसके syntax और उसके use के बारे में सिखेंगे तो सबसे पहले 4 loop का syntax यह रहा यह देखिए सबसे पहले हम 4 keyword लिखते हैं उसके बाद bracket start then initialization let us suppose हमें 0 से लेके 9 तक values print करवानी है तो initialization हम क्या करेंगे I की value 0 से शुरू करेंगे initialization सिरफ एक बार ही किया जाता है हर बार जब loop चलेगा हर बार value initialize नहीं होगी सिरफ loop के start में initialization काम करता है उसके बाद condition वो condition चेक की जाएगी यह हर बार condition check होती है loop के अंदर जैसे ही statement execute होगी उसके बाद फिर से condition check होगी conditions के बाद क्या होता है यह curly braces इसके बीच में हम हमारी statement लिखते हैं जो हमें execute करवानी होती है अगर हमारा condition satisfy होती है then increment decrement की मतलब हमारी statement execute हो चुकी हमारी initialization के बाद जैसे i को हमने 0 से शुरू किया था अब हम क्या आते हैं कि i की value do हो जाए one हो जाए तो हम i की value one increment कर देंगे तो यह इसका syntax है इनके बीच में यह semicolumn आते हैं यह भी एक जुरूरी चीज है याद रखने में तो आए इसका example देखते हैं सबसे पहले कि टीजर लिया i जस्ट जो मैंने syntax तया था उसी को नीचे implement किया है 4 keyword bracket start i is equal to 0 कब तक चले जब तक i की value less than 10 हो means 9 तक चलेगा जैसे ही i की value 10 हो जाएगी condition false लूप के बहार आ जाएगा then increment करें one को and here is the printf statement to print okay very simple program तो आएए इसकी output देखते है 0,1,2,3,4,5,6,7,8,9 तो ये बड़ा ही simple सा program था for loop को implement करने के लिए तो आप इसको अलग-अलग दरहां से करके देख सकते है तब तक के लिए thank you very much